नमस्कार दोस्तों, मैं अलका स्वागत करती हूँ आपका अपने ExcellenceFamily में, जहां आज का हमारा टॉपिक है स्वनियोजित तथा भाड़े के श्रमिक। स्वनियोजित का मतलब होता है कि हमें जानना है कि कितने प्रतिशत लोग स्वयं के कार्य में लगे हुए हैं और कितने प्रतिशत लोग नियमित काम में लगे हैं। मतलब कितने प्रतिशत लोगों को हमारे देश में बारह महीने काम मिलता है, कितने प्रतिशत लोगों को बारह महीने काम नहीं मिलता और कितने प्रतिशत लोग स्वयं का काम करते हैं। ठीक, तो लिखा है कि क्या श्रमिक जनसंख्या अनुपात समाज में श्रमिकों की स्थिति और कार्य की दशाओं के विषय में भी कुछ जानकारी देता है? मतलब ये जो श्रमिक जनसंख्या अनुपात है, श्रमिक जनसंख्या अनुपात हमें बताता है कि हमारे देश में कितने प्रतिशत रोजगार गांवों में है, कितने प्रतिशत रोजगार शहरों में है और इन गांवों शहरों में कितने प्रतिशत रोजगार पुरुष को है, कितना प्रतिशत महिला को, इस बात की जानकारी देता है। मतलब ये बता रहा है कि जैसे शहर में पचास प्रतिशत रोजगार है, जिसमें से तीस प्रतिशत पुरुष को है और बीस प्रतिशत महिला को है। ये इतनी जानकारी देती कि शहर में पचास प्रतिशत रोजगार है, तीस प्रतिशत पुरुषों को मिल रहा है, बीस प्रतिशत महिला को। ये हमें ये जानकारी भी दे रहा है कि अभी तीस प्रतिशत रोजगार जो है ये कौन से स्तर का है, क्या नियमित रोजगार है, स्वरोजगार है, अनियत रोजगार है या किस प्रकार का, किस पद का रोजगार है, इस बात की जानकारी नहीं देता। तो आगे बताया गया है कि यदि किसी उद्यम में श्रमिक के स्तर या पद की जानकारी मिल सके तो निश्चय ही देश में रोजगार की गुणवत्ता के आयामों की जानकारी प्राप्त करना संभव होगा। मतलब कभी आपको पता चल जाए कि हमारे देश में कितने प्रतिशत इंजीनियर है, कितने प्रतिशत डॉक्टर है, कितने प्रतिशत किसान है, है ना, कितने प्रतिशत लोग निम्न स्तर का काम कर रहे हैं, तो ये पता चल जाए तो हमें रोजगार की गुणवत्ता के बारे में पता चल जाएगा कि हमारे देश में कितने प्रतिशत लोग किस किस रोजगार में लगे हैं। फिर आगे लिखा, इससे हम यह भी जान सकेंगे कि श्रमिक का अपने काम से कितना लगाव है। पद प्रतिष्ठा से ही पता चलता है कि कौन व्यक्ति कितना काम करता है। स्वयं का व्यक्ति कोई भी काम करता है, स्वयं की दुकान का बहुत अच्छे से ख्याल रखता है, पूरी जिम्मेदारी अच्छे से निभाता है, और वहीं किसी दूसरे की दुकान पर काम करने जाएगा तो वहाँ उतने लगाव से काम नहीं करता। तो काम से, पद से, प्रतिष्ठा से पता चलता है कि व्यक्ति का कार्य के प्रति कितना लगाव है और अपने सहकर्मियों तथा उद्यम के प्रति उसके अधिकार क्या है। आइए निर्माण उद्योग के तीन कर्मियों की तुलना करें। मतलब कोई भी वस्तु का निर्माण हो रहा है, अब उसमें तीन प्रकार के व्यक्ति है। पहला, एक सीमेंट की दुकान का स्वामी है, मतलब हमारी अर्थव्यवस्था में जो भी वस्तुओं सेवाओं का उत्पादन होता है तो तीन प्रकार के व्यक्तियों से होकर गुजरता है। या फिर ऐसा कहें कि यहाँ पर हम तीन प्रकार के मजदूरों की बात करते हैं, हम तीन प्रकार के मजदूर की बात करते हैं। पहला, एक सीमेंट की दुकान का स्वामी है, मतलब ये स्वनियोजित व्यक्ति है जो स्वयं का काम कर रहा है।
दूसरा निर्माण मजदूर है, मतलब जो किसी के यहाँ पे काम कर रहा है, जिसको बारह महीने काम नहीं मिलता है। और तीसरा निर्माण करने वाली कंपनी का एक सिविल इंजीनियर है, मतलब उच्च स्तर का वेतन पाता है और उच्च स्तर की आर्थिक क्रिया में लगा है, जिसे नियमित काम मिलता है। कहने का मतलब है यहाँ पर अगर कोई व्यक्ति स्वयं की दुकान का मालिक है तो वो स्वनियोजित के अंदर आएगा। अगर वह किसी दूसरे के यहाँ पे काम करता है तो वह किसके आएगा, भाड़े के अंदर आता है, मतलब यह अनियत मजदूरी के अंदर आता है। और तीसरा जो किसी कंपनी में सिविल इंजीनियर है या जिसे बारह महीने काम मिलता है तो नियमित मजदूरी के अंदर आता है। फिर बोला कि इन तीनों के पद अथवा प्रतिष्ठा में अंतर है, जिन्हें विभिन्न नामों से संबोधित किया जाता है। जो अपने उद्यम के स्वामी और संचालक है उन्हें स्वनियोजित कहा जाता है, जो भी मैंने बताया कि स्वयं का दुकान का मालिक है तो स्वनियोजित। इस प्रकार सीमेंट की दुकान का स्वामी कौन हो गया, स्वनियोजित। भारत का लगभग आधा श्रम बल इसी श्रेणी में आता है, मतलब पचास प्रतिशत श्रम बल स्वनियोजित में ही है। निर्माण मजदूर अनियत मजदूरी वाले श्रमिक कहलाते हैं। अब जो व्यक्ति निर्माण मजदूर है वह अनियत मजदूरी के अंदर आते हैं, मतलब जिन्हें बारह महीने काम नहीं मिलता। और भारत की श्रम शक्ति का लगभग जो भारत की श्रम शक्ति का पच्चीस प्रतिशत व्यक्ति है जिन्हें बारह महीने काम नहीं मिलता, पचास प्रतिशत व्यक्ति स्वनियोजित में लगे, पच्चीस प्रतिशत अनियत मजदूरी में लगे। और ऐसे ही मजदूर अन्य लोगों के खेतों में अनियत रूप से काम करते हैं और उसके बदले में पारिश्रमिक प्राप्त करते हैं। पच्चीस प्रतिशत लोग अनियत मजदूरी के अंदर आते हैं जो किसी दूसरे क्या काम करते हैं। फिर अगला बताया गया निर्माण कंपनी के अभियंता, अभियंता मतलब होता है इंजीनियर के रूप में काम कर रहे व्यक्ति श्रम शक्ति का मात्र तेईस प्रतिशत ही है, तेईस प्रतिशत ही है जिसे बारह महीने काम मिलता है। मतलब हमारे देश में बारह ही महीने काम केवल तेईस प्रतिशत लोगों को ही मिलता है। जब किसी श्रमिक को कोई व्यक्ति या उद्यम नियमित रूप से काम पर, काम पर कहाँ आ गए हम, काम पर रख उसे मजदूरी देता है। एक वर्ड नहीं पढ़ा तो कितना डिसमिस हो गया सारा, ठीक है। तो क्या बोला कि जब किसी श्रमिक को कोई व्यक्ति या उद्यमी नियमित रूप से काम पर रखता है, उनसे मजदूरी देता है, तो वह श्रमिक नियमित वेतन भोगी कर्मचारी कहलाता है। सारणी 6.3 में देखो, मतलब यहाँ पे ये 6.3 बताया गया है, यहाँ बताया गया कि सीले सिलाए वस्त्रों के कारीगर महिलाओं को भविष्य में प्राप्त होने वाले रोजगार के केंद्र है। मतलब यहाँ पर इन महिलाओं को बारह महीने काम मिल रहा है, मतलब नियमित मजदूरी के अंदर आ रहा है। अब 6.1 को भी हम एक बार देख लेते हैं, 6.1 में क्या बताया गया है। देखो 6.1 बहुत ही अच्छी समझने वाली बात है इसमें। इसमें फर्स्ट बताया गया है, सबसे पहले देखो ये इस प्रकार की जो चेक्स हैं, इस प्रकार की जो चेक्स हमें बता रखे हैं, ये स्वयं कार्यरत मतलब स्वनियोजित को बता रहा है। इस प्रकार के चेक्स हमें नियमित वेतनभोगी कर्मचारी के बारे में बता रहा है और ये लाइन जो बता रही है स्ट्रेट लाइन, ये आकस्मिक पारिश्रमिक या अनियत मजदूरी के बारे में बता रहा है। तो हमारे देश में बावन प्रतिशत महिला स्वनियोजित है, मतलब स्वयं के कार्य में लगी है, चाहे फल बेचना, सब्जी बेचना, फूलों को बेचना या फिर स्वयं का कोई कार्य हो, ठीक है, चाहे हथकरघा में लगी हो, मतलब हाथों से निर्मित वस्तुओं को बनाने में लगी हो, पापड़ अचार या किसी भी काम में लगी हो। और बावन प्रतिशत ही अंशदान किसका है, पुरुष का है, ठीक है। स्वनियोजित हमारी अर्थव्यवस्था में बावन प्रतिशत पुरुष और बावन प्रतिशत महिला स्वनियोजित मतलब स्वयं के कार्य में लगे हैं। फिर इक्कीस प्रतिशत महिलाएँ नियमित कार्य में लगी है, मतलब जिन्हें बारह महीने काम मिल रहा है, और पुरुषों को चौबीस प्रतिशत, मतलब पुरुषों को ज्यादा काम मिल रहा है। और लास्ट में आ जाता है यहाँ पर सत्ताईस प्रतिशत महिला क्या है, अनियमित, मतलब कि अनियमित रोजगार, बारह महीने काम नहीं मिलता, और पुरुषों को चौबीस प्रतिशत, ठीक है। तो ये समझ में आ गया आपको कि हमारे देश में बावन प्रतिशत महिला और पुरुष स्वनियोजित स्वयं के कार्य में लगे हैं, इक्कीस प्रतिशत महिला को बारह महीने काम मिलता है और चौबीस प्रतिशत पुरुष को बारह महीने काम मिलता है। इन आंकड़ों को ध्यान रखना है, इन आंकड़ों से ऑब्जेक्टिव बन सकता है। और सत्ताईस प्रतिशत महिलाओं को बारह महीने काम नहीं मिलता है और चौबीस प्रतिशत पुरुषों को बारह महीने काम नहीं मिलता है। अब देखो अनियमित मजदूरी का एक उदाहरण बताया गया। अनियत कार्य मतलब कि बारह महीने काम नहीं मिलता, बारिश के दिनों में आप ईंटें बना सकते क्या? नहीं बना सकते। तो ये अनियत मजदूरी जहाँ बारह महीने काम नहीं मिलता। फिर 6.1 जो अभी हमने पढ़ा तो उसी आंकड़ों को यहाँ बताया गया है कि इससे पता चल रहा है कि भारत में पुरुष और महिला श्रमिकों के 50 प्रतिशत से अधिक तो स्वरोजगारी वर्ग में आते हैं। बावन प्रतिशत महिला, बावन प्रतिशत ही पुरुष का था। तो पता चल रहा है इन आंकड़ों से कि हमारे देश में बावन प्रतिशत महिला और पुरुष स्वरोजगार मतलब स्वयं के ही कार्य में लगे हैं, उनके मालिक कोई नहीं है, वही अपने कार्य के मालिक है। अतः स्वरोजगार ही देश की आजीविका का सबसे प्रमुख स्रोत है और होना भी चाहिए। जब हम इतने सक्षम हैं, इतने पढ़े लिखे हैं, तो हमें रोजगार पाने वाला नहीं बल्कि देने वाला बनना चाहिए। हमें देखना चाहिए हमारा देश किन वस्तुओं को आयात कर रहा है, उन वस्तुओं को हमें निर्माण करना चाहिए और हमारे देश का विकास करना चाहिए। हमें स्वदेशी वस्तुओं को अपनाना चाहिए, स्वयं के वस्तु, स्वयं के देश में जिन वस्तुओं की कमी उसका निर्माण करके खुद को उन वस्तु को उपयोगी बनाना चाहिए, उपयोग में लाना चाहिए, ना कि दूसरे देश की वस्तु को उपयोग में लाना चाहिए। फिर आगे लिखा, अनियत मजदूरी कार्य पुरुषों और महिलाओं के लिए रोजगार का दूसरा प्रमुख स्रोत है, जहां बारह महीने काम नहीं मिलता। इस अनियत रोजगार में महिलाओं का अंश चौबीस और पुरुषों का सत्ताईस प्रतिशत।
पुरुषों से अधिक पाया गया है। सॉरी, पुरुषों का चौबीस है महिला का सत्ताईस से ऊपर हमने पढ़ा था, मतलब महिलाओं का ज्यादा है और पुरुषों का कम। नियमित वेतन भोगी रो, रोजगार अधिकारियों में पुरुष और महिला दोनों अधिक अनुपात में लगे हुए हैं। देश में तेईस प्रतिशत पुरुष नियमित वेतन भोगी है और इक्कीस प्रतिशत महिलाएं पुरुषों और इक्कीस प्रतिशत महिलाएं पुरुषों और महिलाओं के बीच का अंतर बहुत कम है। कहने का मतलब ये यहाँ पर एक से ये सौ प्रतिशत रोजगार में से कितना तेईस प्रतिशत पुरुष, तेईस प्रतिशत पुरुष नियमित रोजगार में लगाए हैं, मतलब उन्हें बारह महीने काम मिल रहा है। सौ में से तेईस प्रतिशत। तो यहाँ सेवेंटी सेवन परसेंट व्यक्ति अनियत अनियत रोजगार मतलब बारह महीने काम नहीं मिल रहा है, सौ रोजगार में लगे हुए हैं, ठीक। और उसी प्रकार से सौ परसेंट यहाँ पे महिलाओं का है, जिसमें से केवल इक्कीस प्रतिशत महिलाएं नियमित रोजगार में लगी है, रोजगार में लगी है, मतलब seventy nine percent, seventy nine percent यहाँ पर क्या है, सौ रोजगार में लगी हुई है महिलाएं। तो कहते स्वरोजगार अनियमित मजदूरी का स्तर, तो ये आंकड़ा हमें बता रहा है कि हमारे भारत में तेईस प्रतिशत पुरुषों को बारह महीने काम मिल रहा है और इक्कीस प्रतिशत महिलाओं को बारह महीने काम मिल रहा। बाकी के जो आंकड़े हैं वह स्वरोजगार के या अनियमित मजदूरी के है, ठीक है। फिर आगे लिखा, यदि ग्रामीण और शहरी श्रम बल के वितरण की तुलना करें तो चार्ट 6.2 के अनुसार हमें ज्ञात होता है कि अनियत मजदूरी पाने वाले श्रमिक स्वनियोजित तथा ग्रामीण क्षेत्रों में शहरी क्षेत्रों की अपेक्षा अधिक है। मतलब बारह महीने काम नहीं मिल रहा है। एक बार 6.2 को भी अब पढ़ लेते हैं। यहाँ पे देखो, क्षेत्र अनुसार, क्षेत्र के अनुसार हमें यहाँ पे रोजगार का वितरण बताया गया है। देखो यहाँ पे वही परसेंट बताया गया उनतीस प्रतिशत। ये उनतीस प्रतिशत किसका है यहाँ पर, आकस्मिक पारिश्रमिक का, ठीक है। मतलब कि बारह महीने यहाँ पर काम नहीं मिलता ग्रामीण क्षेत्र में। ग्रामीण क्षेत्र में उनतीस प्रतिशत है, शहरी क्षेत्र में ये कितना है, पंद्रह प्रतिशत। मतलब ग्रामीण क्षेत्र में ज्यादा समस्या है। फिर बताया गया अगला, सैतालीस प्रतिशत शहरी क्षेत्र में नियमित वेतन भोगी कर्मचारी है, जबकि ग्रामीण क्षेत्र में तेरह प्रतिशत ही कर्मचारी है, तेरह प्रतिशत। और लास्ट यहाँ पर बताया गया है अड़तीस प्रतिशत शहरी क्षेत्र में स्वनियोजित कार्य में व्यक्ति लगे हैं और गांव में अट्ठावन प्रतिशत व्यक्ति खेती में लगे हुए हैं। तो ये आखिरी सिक्स पॉइंट टू में क्षेत्र के अनुसार बताए गए, शहरी क्षेत्र और गांव में। तो शहरी क्षेत्र और गांव में आप देख रहे हो यहाँ पे कि गांव में उनतीस प्रतिशत लोग को काम बारह महीने नहीं मिलता और शहर में पंद्रह प्रतिशत लोगों को नहीं मिलता। तेरह प्रतिशत लोग ऐसे हैं जिन्हें बारह महीने काम मिलता है गाँव में और शहरों में सैंतालीस प्रतिशत लोगों को बारह महीने काम मिलता है। और लास्ट है स्वयं के कार्य में अट्ठावन प्रतिशत लोग गाँव में लगे हैं और शहर में अड़तीस प्रतिशत लोग लगे हैं। ठीक है, यही आंकड़ा यहाँ पर बताया गया है, जो हमने पढ़ा है उसे एक्सप्लेन किया गया है। आगे लिखा है यहाँ पर कि शहरों में स्वनियोजित और नियमित वेतन वाले रोजगार की संख्या अधिक है। गांव में अधिकांश ग्रामीण अपनी जमीन के टुकड़ों पर निर्भर है, अट्ठावन प्रतिशत में पढ़ा, जो स्वतंत्र रूप से खेती करते हैं, अतः स्वनियोजन में उनकी भागीदारी अधिक है। शहरी क्षेत्रों में काम का स्वरूप भी अलग होता है। हर व्यक्ति कारखाना, दुकान और कार्यालयों का संचालक नहीं हो सकता। इसके अतिरिक्त शहरी उद्योगों में नियमित रूप से श्रमिकों की आवश्यकता भी होती है। तो यहाँ हमारा कौन सा टॉपिक क्लियर हो जाता है? यहाँ हमारा टॉपिक क्लियर होता है कि स्वनियोजित तथा भाड़े के श्रमिक का क्या अर्थ होता है। अब इसमें आपको जहां जो भी डाउट लगे आप पूछ सकते हो।